सब्स्ट्राइब किजिए मेरे चैनल LFD हिंदी ट्यूटिरियल को और सबसे पहले मेरा वीडियो पानी के लिए घंटी के निशान पर किलिक किजिए हलो फ्रेंड मेरे चैनल LFD हिंदी ट्यूटिरियल में आपका स्वागत है आज का अमारा विशे है विराम चिन्य विराम का मतलब होता है ठैजना या रुकना जब हम किसी वाग के को पढ़ते हैं या लिखते हैं तो उस समय थोड़ी देर रुकना आवशेक होता है जिससे की हमारी बात या भाशा अच्छी तरह से इस पश्ट और अर्थपूर हो जाए तो इसी लिए हिंदी में कुछ विराम चिन्नों का प्रयोग किया जाता है तो मैं आपको हिंदी के विराम चिन्नों के विशे में बताती हूँ कि कौन-कौन से विराम चिन्नों का हिंदी में प्रयोग किया जाता है पहला हमारा विराम चिन्न है पूड विराम पूड विराम सभी प्रकार के जो प्रश्न वाचक वाक्य होते हैं और विस्मियादी बोधक चिन्न वाले वाक्य होते हैं उनको छोड़कर वाकी सभी वाक्यों में पूड विराम का प्रियोग किया जाता है जैसे कि हम किसी भी वाक्यों को समाप्त करते हैं जैसे मैंने एक बात की लिखा वाहा छट से गिर गया तो ये वाक्य ना तो प्रश्नवाचक है ना विसमयादी बोधक है दोनों में से कोई भी प्रकार का नहीं है इसलिए हमने यहाँ पर फूर्ण विराम का प्रियोक किया है इसी प्रकार से दूसरा मेरा विराम चिन्न है अर्द विराम अर्द विराम मतलब आधा विराम अर्द विराम में क्या होता है फूर्ण विराम से कम समय के लिए रुकना होता है वह होता है अर्दवराम जैसे मैंने एक उधारन लिखा फलो में आम सरुस्रेष्ठ है फलो में आम सरुस्रेष्ठ है यहाँ पर मैंने लगा दिया अर्दवराम किन्तु शिरी नगर में और ही किस्म के फल होते है अर्दवराम इसको इंग्लिश में सेमी कॉलम भी बोला जाता है तो देखे इस चिन्द में क्या है हमें पूडवराम से भी कम समय के लिए रुखना पड़ रहा है और यहाँ पर इस चिन्द को लगाया गया है फलो में आम सरुस्रेष्ठ है किन्तु शिरी नगर में और ही किस्म के फल होते है यहाँ पर पूडवराम में पूरी तरह रुखना पड़ रहा है और यहाँ पर पूर विराम से भी कम समय के लिए रुखना पड़ रहा है तो वह चिन जिसमें पूर विराम से कम समय के लिए रुखना होता है वहाँ चिन अर्द विराम कहलाता है तीसरा है हमारा अल्प विराम अल्प विराम अल्प वराम चिन वहाँ चिन जिसमें अर्द वराम से भी कम समय के लिए रुखना पड़ता है वहाँ पर अल्प वराम का प्रेयोग किया जाता है जैसे कुछ समुच्य बोदक शब्द होते हैं लेकिन परंतु इसलिए इन शब्दों के पहले अल्प वराम का प्रेयोग किया जाता है जैसे मैंने एक वाद की बता हूँ आपको एक वाद की लिखा मैं ठक गया हूँ इसलिए इसलिए विश्राम करना चाहता हूँ तो यहाँ पर देखिए इसलिए से पहले इसलिए से पहले अल्प वराम शब्द का प्रेयोग किया गया है इसी प्रकार से अल्पवराम का प्रयोग, जब हम शब्दों की पुन्रावर्ति करते हैं, यानि शब्दों को रिपीट करते हैं, तो उस समय भी अल्पवराम का प्रयोग किया जाता है, जैसे भागो भागो, आग लग गई, ऐसा एक वास्त लिखा, तो देखें यहाँ पर श शब्दें भागो भागो, इनकी पुन्रावर्ति, ये दो बार आ रहे हैं, बार बार रिपीट किया जा रहा है, तो जहाँ पर शब्दों को रिपीट किया जाता है, पुन्रावर्ति होती है, वहाँ पर भी अल्पवराम का प्रियोग किया जाता है, अब अगला चिन ने, प्रश्न वाचक चिन्ग, जब भी हमारा किसी प्रकार का प्रश्न किया जाता है, तो उसके अंत में प्रश्न वाचक चिन्ग का प्रियोग किया जाता है। जैसे मैंने लिख दिया वहा कहां गया है और लास्ट में प्रश्णवाचक चिन्न का प्रियोग कर दिया. तो इस प्रकार वाक्यों के अंतर में जो चिन्न लगते हैं वहाँ प्रश्नवाचक चिन्न कहलाते हैं. पांचवा हमारा विराम चिन्य विसमे सूचक चिन्य का प्रयोग हर्ष, घिर्णा, शोक का भाव जिन वाक्यों में प्रकट होता है वहाँ पर इस चिन्य का प्रयोग किया जाता है जैसे हाई इसके बाद हम विसमे आदी वोदक चिन्य का प्रयोग करेंगे हाई वेचारा वैर्थी मारा गया तो जिस सब्द से आश्चर घिर्णा का भाव प्रकट होता है उस सब्द के बाद विसमे सूचक चिन्य का प्रयोग किया जाता है नमर छे उद्रण चिन्न जब किसी की कही ही बात या कथन को हम ज्योंकित्यों प्रियोग करते हैं तब उस समय उद्रण चिन्न का प्रियोग किया जाता है जैसे एक वाक्य है नेता जी सुभास चंद्र बोस ने कहा उद्रण चिन्न का प्रियोग करेंगे हम तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा इसके बाद उद्रण चिन्न को बंद कर देंगे तो यह किये यह सुभास चंद बोस का कथन था इसको यो की त्यों लिखा गया है यहापर तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा यहाँ पर बाक्य के प्रारम में और अंत में उध्रण चिन का प्रयोक किया गया है हमारा अगला चिन है सात्वा चिन है योजक चिन इस प्रकार से लगाय जाता है यह योजक चिन सामसिक पद होते हैं सामस्तिक पदों की बीच में योजक छिन्न का प्रयोक किया जाता है जैसे लाव, हानी और भी सामस्तिक पद हैं माता, पिता इनके बीच में योजक छिन्न का प्रयोक किया जाता है इसी प्रकार से कुछ तुलना सूचक शब्द होते हैं तुलना बताने वाले उनके बीच भी वो जब सिन्न का प्रेयुक किया जाता है जैसे मैंने लिखा चांद सा चेहरा फूल तो इसके बीच में चांड सा फूल सी मुस्कान चांड सा चेहरा फूल सी मुस्कान इसमें क्या है तुल्ना की जा रही है तो इनके बीच में चांसा के बीच में भी योजक चिन्न का प्रयोक किया गया है और फूल सी मुसकान इनके बीच में भी योजक चिन्न का प्रयोक किया गया है अगला चिन्न है हमारा कोस्टक कोस्टक इसको दो प्रकार से लगाते हैं ये छोटा कोस्टक ये बड़ा कोस्टक तो किसी भी कठिन शब्द के अर्थ को प्रकट करने के लिए किसी भी कठिन शब्द है उसको प्रकट करने के लिए इस चिन्न का कोस्टक चिन्न का प्रयोग किया जाता है जैसे मैं आपकी सामर्थ यहां कोश्टक में लिख दिया शक्ती को जानता हूँ तो देखें यहां पर सामर्थ एक कथी शब्द है इसको इसपष्ट करने के लिए कोश्टक में शक्ती लिख दिया गया सामर्थ का मतलब होता है शक्ती तो इस तरह से कोश्टक चिन्य का भी इसमें प्रयोक किया गया जाता है हमारा अगला विराम चिन्य है हनस्पद जिसको तुरुटी बोधग भी बोलते हैं जब हम किसी वाक के को लिखते हैं तो वाक के को लिखते समय हमसे कोई शब्द छूट जाता है तो हम उस शब्द के नीचे इस प्राकार का चिन लगा के उस शब्द को ऊपर लिख देते हैं तो यह है हमारा हंस्पद जिसे हम तुरुटी वोदक बोलते हैं जैसे स्वतंत्रता हमारा अधिकार है यहाँ पर देखिए एक शब्द छूट गया है तो हम इस चिन को नीचे लगा कर जन्मसिद्ध यहाँ उपर लगा के हम इसको लिख सकते हैं तो यह है हंस्पद तुरुटी वोदक इसके बाद अगला आया हमारा रेखांकन चिन यह इतना वड़ा होता है रेखांकन चिन इसका प्रयोग जब हम किसी बात को लिखते हैं कोई महतपूर बात किसी की महतपूर करती तो किसी महतपूर बात को समझाने के लिए किसी महतप शब्द को अंडरलाइन करने के लिए हम रेखांकन चिन्द का प्रयोग करते हैं जैसे गोदान गोदान उनसी प्रेमचंद की एक प्रसिद्द करती है गोदान उनसी प्रेमचंद का सरोस्रेष्ट उपन्यास है गोदान क्या है एक महत्पूर उपन्यास है तो इसके नीचे क्या है हम रेखांकन चिन्द का प्रयोग करेंगे अगला है लागप चिन लागप चिन इस तरह से लगाया जाता है और इसका प्रियोग लागप चिन का प्रियोग हम कब करते हैं जब हम किसी शब्द को संशिप्त रूप में लिखना चाहते हैं तब इस चिन का प्रियोग किया जाता है जैसे इसको लिखा मैंने यह पेपर के नीचे भी लिखा रहता है जब एक्जाम के वेपर होते हैं इसका मतलब होता है क्रप्या प्रस्ट उलटिए प्रस्ट उलटिए यह चिन्द क्रप्या प्रस्ट उलटिए इसी प्रकार से जैसे राच्की उच्चतर माद्यमेग विध्याल है इसमें भी हम इस प्रकार के चिन्द का प्रियोग कर सकते हैं तो यह है हमारा लागप चिन्द इसका प्रियोग क्या है किसी शब्द को हम संशिप्त में लिखना चाते हैं तो इस प्रकार के चिन्द का प्रियोग करते हैं तो ये मेरा विराम चिन्द से संबंदित वीडियो यहीं पर समाप्त होता है धन्यवाद